हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। वाव, तो ये देखिए कितना ज़बरदस्त और स्पंजी ये हमारा वेनिला केक बनकर तैयार हुआ है, बिना बेकिंग पाउडर, बिना Baking Soda और बिना अंडे से। बहुत ही ज़बरदस्त बना है और इसे हमने बिल्कुल नए तरीके से बनाया है। तो चलिए रेसिपी देख लेते हैं। तो केक बनाने के लिए सबसे पहले हमें कढ़ाई को प्रीहीट करने के लिए रखना है, ढककर धीमी आंच पर। तब तक हम केक बनाने की तैयारी करेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक छोटा सा केक टिन ले लिया है, इसे मैं ऑयल से ग्रीस कर रही हूँ और सूखा आटा डालकर इसे डस्ट करना है ताकि जो केक है वो इजीली डीमोल्ड हो जाए। तो चलिए अब हम केक का बैटर बनाते हैं। तो मैंने एक बोल में लिया है एक कटोरी पिसी हुई शक्कर, डेढ़ कटोरी हमें डालना है मैदा। तो मैंने देखिए एक कटोरी ले लिया है और पहले मैं आपको कटोरी दिखा देती हूँ। ये घर पर मतलब हर घर पर ये छोटी वाली स्टील की कटोरी होती है, तो इसी कटोरी से हम आज ये मेज़रमेंट कर रहे हैं। तो मैंने डेढ़ कटोरी मैदा ऐड किया है। साथ ही डालेंगे आधा कटोरी से थोड़ा कम दही। अगर आपके पास आधा कटोरी है तो आप ले सकते हैं, इसे फेंट कर आपको ऐड करना है। आधा कटोरी डालेंगे हम ऑयल। ऑयल आपको स्ट्रॉन्ग स्मेल वाला नहीं इस्तेमाल करना है। एक कटोरी डालेंगे हम दूध और एक टीस्पून के करीब डालेंगे हम इसमें वेनिला एसेंस, क्योंकि आज हम वेनिला फ्लेवर का sponge cake बना रहे हैं। अब हम इसे मिक्स करेंगे विस्क की सहायता से। तो आप सोच रहे होंगे कि हमने सारी चीज़ें इसमें एक साथ डाल दी है और हमने इसमें ना तो Baking Soda डाला है और ना ही Baking Powder. तो हम इसे फुलाने के लिए, इसे स्पॉन्जी बनाने के लिए क्या इस्तेमाल करेंगे तो मैं आपको आगे बताऊंगी। तो इसे आपको अच्छे तरीके से फेंट लेना है, मिक्स करना है ताकि इसमें बिल्कुल भी कोई लम्स ना रहे और ये हमारा स्मूथ बैटर बनकर तैयार हो जाए। तो चलिए अब हम इसमें ऐड करते हैं इनो। जी हाँ, हम यहाँ पर एक सेशे पूरा इनो ऐड करेंगे और इसमें एक चम्मच डालेंगे दूध और इसे हमें हल्के हल्के हाथों से मिक्स करना है लगभग एक से डेढ़ मिनट तक। ज़्यादा देर तक मिक्स करते न रहें, वरना जो इनो का जो एरिएशन है, जो इनो का काम है वो प्रॉपर इस केक में नहीं हो पाएगा। तो हमें एक से डेढ़ मिनट तक, मिनट तक ही इसे मिक्स करना है। और ये जो केक हम बना रहे हैं बिल्कुल नए तरीके से बना रहे हैं और इससे ये बहुत ही स्पॉन्जी केक बनता है। तो चलिए हमने इसे केक टिन में डालकर इसे हल्का सा टैप कर लेंगे और अब हम इसे कढ़ाई में डालेंगे। तो देखिए कढ़ाई बहुत अच्छे से प्रीहीट हो चुकी है। बीच में हम एक छोटा सा ढक्कन रखेंगे, आप कोई भी स्टैंड रख सकते हैं।
और केक टिन रखकर हमें इसे ढककर पकाना है लगभग 35 से 40 मिनट के लिए धीमी आंच पर। तो आप खुद ही देखिए कि केक किस तरीके से पक रहा है। और ये पूरा केक पकते तक मैंने कैमरा ऑन रखा था ताकि मैं आपको ये केक कैसे बेक हो रहा है ये प्रॉपर दिखा सकूँ। तो देखिए पूरे 40 मिनट हो चुके हैं और केक बहुत अच्छी तरीके से पक चुका है। और अब हम इसे ठंडा होने देंगे, इसके बाद डीमोल्ड करेंगे। तो ठंडा होने के बाद देखिए साइड के एजेस इसने छोड़ दिए हैं, बस हमें हल्का सा चाकू से इसे लूज़ करना है और इसे डीमोल्ड करना है, लेकिन इसे ठंडा होने के बाद ही आप डीमोल्ड करें। तो ये देखिए अब केक आप देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त और कितना स्पॉन्जी बना है। चलिए मैं आपको टच करके भी दिखाती हूँ कि ये कितना सॉफ्ट बना है। है ना बहुत ही गज़ब का केक। अब हम इसे थोड़ा सा डेकोरेट कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर सात से आठ ओरियो बिस्किट ले लिए हैं। इसे मैं तोड़कर एक ग्राइंडर जार में डालूँगी और इसका फाइन पाउडर बना लूँगी। अब इसमें ऐड करेंगे एक टेबल स्पून दूध। अगर आप कोई दूसरे बिस्किट ले रहे हैं तो दूध कम ज़्यादा हो सकता है, तो आपको देख कर डालना है। और इसे अच्छे से मसल कर हमें इसका एक डो बना लेना है। अब हम इसके रोज़ बनाएंगे। तो हमें छोटे-छोटे पोर्शंस लेने हैं और इसके छोटे बॉल बनाकर इसे थंब से प्रेस करना है और इसके पेटल्स बनाने हैं। तो एक रोज़ बनाने के लिए हमें लगभग चार पेटल्स लगेंगे। तो इसी तरीके से हमें चारों पेटल्स को अरेंज करना है, थोड़ी-थोड़ी जगह रखकर एक के ऊपर एक, और इसे रोल करते जाना है। तो देखिए हल्का सा रोल करने के बाद हम इसे बीच से कट करेंगे तो एक साथ हमारे दो रोज़ बनकर तैयार हो जाएंगे। और ये देखिए कितने खूबसूरत ये बने हैं। अब हल्का सा इसके जो पेटल्स हैं इसे हम खोल लेंगे। अब यहाँ पर हम जो केक है इसके ऊपर लगा रहे हैं वाइट चॉकलेट गनाश, ताकि केक और ज़्यादा खूबसूरत लगे और टेस्टी भी लगे। अब इसके ऊपर हम ये एक एक चॉकलेट रोज़ सेट करेंगे। और ये देखिए हमारा जो केक है वो घर पर ही कितना ज़बरदस्त बन चुका है। अब साइड का एरिया भी थोड़ा सा खाली लग रहा है तो हम इसके ऊपर भी थोड़ा-थोड़ा ये चॉकलेट गनाश लगाकर इस वाइट चॉकलेट की शेविंग्स लगा देंगे और ये हमारा सुपर टेस्टी easy cake बनकर तैयार हो गया है। इसे मैं कट कर रही हूँ। कट कर रही हूँ तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कितना सॉफ्ट और ज़बरदस्त बना है।
अब मैं आपको दिखा देती हूँ कि ये देखिए, बिल्कुल वाइट और बिल्कुल मार्केट की तरह ये बनकर तैयार हो चुका है घर पर बहुत ही आसानी से। तो आपको आज की ये रेसिपी कैसे लगी हमें ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा।